तो दोस्तो 11 मार्च 2022 शाम 5 बजे के करीब यहाँ पर RBI की तरफ से एक notification आता उसमें लिखा होता है कि RBI यहाँ पर PTM Payments Banks पर हाँ न्यू कस्टमर जोड़ने पर band लगा रही मिल्स यहाँ PTM Payments Banks पर हाँ पर succession लगा दिए कि वहाँ पर न्यू कस्टमर नहीं जोड़ पाएगी PT Payments Bank में कुछ खामियाँ पाई गई है यहाँ पर RBI की तरफ से एक यहाँ पर supervisory concern पाया गया है इसलिए इस पर band लगाया गया तो यहाँ पर PTM Payments Banks पर RBI ने क्या notification जारी कि तो उन्हें लिखा है कि action against PTM Payments Banks Limited under the section of 35A of the Banking Regulation Act 1949 के तहाँ यहाँ पर reactions लिया गया है और यहाँ प अपने new customers को जोड़ पाएगी उसके बाद ही फैसला लिया जाएगा यह band कितने दिनों तक रहता है क्योंकि यहाँ पर यह बैन अभी लगा दिया है कि new customer नहीं जोड़ पाएगी और IT audit किया जाएगा RBI जब बैन लगाती कोई serious concern होता है तभी यहाँ पर कोई notification जारी करके RBI यहाँ पर करती है तो यहाँ पर कुछ तो दिक्कत है पेटीम के साथ यह चीज़े क्लियर होगी IT audit के बाद तो फिलहाल जो है पेटीम पर यह band continue रहेगा जब तक यहाँ पर IT audit नहीं हो पाता है इस तरह का band RBI पेटीम पर पहले भी लगा चुकी है कुछ साल पहले यहाँ प पास penalties RBI की तरफ से लगाई गई तो RBI और पेटीम का चलता ही रहता साल कुछ ना कुछ यहाँ पर उनके साथ होता ही रहता band लगता ही रहता band दिक्कत यहाँ पर है जो ने पेटीम का share लेके रखा था उनके साथ बहुत दिक्कत थे पेटीम की share यह निउज आने के बाद ज अच्छा लगा information अच्छा लगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें वीडियो को लाइक भी इस वीडियो स्रेटर को भी सवाल और कुश्चन और क्वाईरी या परेचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं